दूस्तो आज मैं लाया हूँ टेक्नो पोवा स्रीज के दो बहुती बढ़िया स्मार्टफॉन जिन में आपको दबा के रैम और दबा के स्टोरेज मिल जाता है तो पहला स्मार्टफॉन हमारे पास है टेक्नो पोवा 4 और दूसरा टेक्नो पोवा नियू तो आज हम इन दोनों smartphone की unboxing और comparison करने जा रहे हैं एक साथ देखते हैं कौन सा smartphone आपके लिए रहता है सबसे best first of all बात करते हैं Tecno POVA 4 की तो ये हाली में launch हुआ है कीमत है इसकी 11,000 रुपे इसमें आपको मिलेगी 8GB RAM, 128GB का storage और यहां पर virtual RAM को मिलाए जाए तो पूरा 13GB RAM आपको इसमें मिल जाती है camera आपको इसमें 50MB, front camera 8MB, battery 6000 एमेज की दी गई है और वहीं पर 1000 रुपे कम कीमत में आपको Tecno POVA Neo मिल जाता है 10,000 रुपे के अंदर इसमें आपको मिलेगी 6GB RAM, 128GB का internal storage रियर में आपको 13MB, front camera 8MB, battery 6000 एमेज की दी गई है साथ ही आपको इसमें Tecno के earbuds फ्री मिल जाते हैं दोनों स्मार्टफोन के box पर आपको mobile का design देखने को नहीं मिलेगा back side में कुछ headline features को mention किया गया है दोनों स्मार्टफोन के box हमने open कर लिया है तो यहाँ पर Tecno Poba 4 में सबसे उपर स्मार्टफोन रखा हुआ है इसे हम फिलाल साइड रखते हैं और box में अंदर देखते हैं क्या-क्या दिया गया है तो phone को safety देने के लिए एक flexible transparent silicon का cover मिल जाता है अच्छी quality का है cover इसके बाद आपको एक 18W का fast charger और type C USB केबिल मिल जाती है केबिल की length और quality आपको normal ही मिलती है 12 month का warranty card, quick start guide user manual यहाँ पर दिया गया है आते हैं Tecno Poba Neo पर तो यहाँ भी सबसे उपर स्मार्टफोन रखा गया है इसके बाद अंदर देखें तो यहाँ भी phone को safety देने के लिए flexible transparent silicon का cover 12 month का warranty card, quick start guide user manual, 18W का एक fast charger और यहाँ पर आपको normal micro USB cable मिलती है और हम आते हैं स्मार्टफोन पर तो in hand field दोनों ही स्मार्टफोन size में काफी वड़े हैं और मोटे लग रहे हैं बाकी आपको punch hole display मिलती है टेक्नो पूबा 4 में और नियो में आपको drop notch display दी गई है इस scratch guard दोनों पर आपको पहले से लगे हुए मिल जाएंगे और back side में आपको plastic body मिलती है लेकिन different back panel है दोनों स्मार्टफोन के यहां पर मुझे जादा बढ़िया टेक्नो पूबा 4 का back panel लगा विल्कुल flat back panel और काफी अच्छे designing यहां पर आपको देखने को मिल जाती है light reflection भी काफी कमाल का है camera setup देखिए dual camera यहां पर दिये गया है जिसमें 50 megapixel का है mean camera और दूसरा एक supporter AI lens camera with LED flashlight दिया गया है फ्रेंट में punch hole के अंदर 8 megapixel का selfie camera आपको मिलता है वही टेक्नो पूबा नियो का जो back panel है वो normal सा ही आपको देखने को मिलता है जो कि सस्ते smartphone का back panel भी बिल्कुल एस ही रहता है तो कर्वी है यहां पर और इसमां आपको एक lining मिलती है हलके-लके ranges feel हो रहे हैं तो इन पर scratches कमाएंगे इस side तो यहां पर पूरी matte finishing दी गई है उपर आपको fingerfin sensor मिल जाता है और जो track no pova 4 है इसमां आपको side में fingerfin sensor दी आ गया है इसकी camera भी आपको dual मिल जाते है जहां 13 megapixel का mean camera है और दूसरा AI lens camera with LED flashlight front में drop notch के अंदर आपको 8 megapixel का selfie camera मिलता है और फीचे यो camera setup है कुछ ऐसा बनाया गया है कि दूर से आपको देखने पर लगेगा कि triple camera दीए गया है लेकिन फास आखे देखेंगे तो महातर दो ही camera आपको नजर आएंगे दोनों स्मार्टफोन के right side में आपको power on key plus volume rockers और उपर की side दोनों कुछ नहीं दे रहे हैं यानि कि secondary mic दोनों में आपको नहीं मिलेगा बगल में आपको sim tray मिल जाती है जहां आप लगा सकेंगे दो sim card और एक memory card 317 mobile के bottom में 3.5 mm का audio jack primary mic charging jack और speaker grill दिये गये हैं दोनों स्मार्टफोन की power को तो on कर लिया है सबसे पहले इनकी brightness already दोनों की brightness फुल ओर की है तो display में आपको ज्यादा कोई bright display देखने को नहीं मिलती है 500 nits की brightness है technopoba 4 की 480 nits की brightness है technopoba new की हाला कि outdoor भी आप easily use कर सकते हैं डिस्पले में colors भी आपको उतरे खास नहीं मिलते हैं जितने ही मुझे उम्मी थी बाकी यहाँ पर थोड़े से better color technopoba new की लग रहे हैं technopoba 4 के मुकाबले icon दोनों के बिल्कुल एक जैसे है user interface scroll up करते ही आपको यहाँ पर सारे के सारे application नजर आएंगे और यहाँ पर कई सारे bluetooth app, free install app भी यहाँ पर भरे गए हैं बाकी यहाँ पर आपको 90Hz का refresh rate मिलता है technopoba 4 में और technopoba new में आपको 60Hz का refresh rate दिया गया है इसके बाद आपकी नजर जाएगी edge और bezels पर तो corner और ऊपर से तो काफी थिक bezels हैं लेकि नीचे चिन थोड़ी सी ज़्यादा आपको मिल जाएगी चलिए बात करते हैं डिस्पले की तो 6.82 इंच की HD plus IPS LCD आपको मिलती है फोबा 4 में और फोबा नियो में आपको 6.8 इंच की HD plus IPS LCD दी गई है यानि कि दोनों स्मार्टफॉन में आपको full HD plus डिस्पले नहीं मिलती है एस्पेक्ट देखें तो 170.5 मिलिमेटर की हाइट है पोबा 4 की और पोबा नियो की हाइट है तिकनेस 8.7 mm की पोबा 4 और पोबा नियो है 9.1 mm का तो थोड़ा सा मोटा है पोबा नियो वेट में थोड़ा सा यह अंतर है 213 ग्राम का पोबा फोर और पोबा नियो है 212 ग्राम का दोनों के अंदर 6000 mm की बैटरी लगी हुई है और दोनों ही स्मार्टफॉन स्प्लेस प्रूफ है हलके फुल के पानी के छेटे मोबाल का कुछ नहीं बिगारने वाले और अब हम सेटिंग पे नजर डालेंगे पोबा फोर से सुरुवात करते हैं इसकी सेटिंग को जैसी आप उपन करोगे तो अंदर जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपके सामने खुलेगा जहां सारे ओप्सन आपको मिल जाते हैं उपर माई फोन का ओप्सन दिया गया इस जो की लेटेस्ट है बाकी कैमरा के डिटेल से आपर मेंसन की गई है और इसमें आपको 6NM का फाइवरिकेशन माली G57 के ग्राफिक मिलते हैं और रेम देखें आपर 8GB रेम प्लस 3GB वर्चुल रेम और रेम को आप 5GB तक एक्सपेंड कर सकते हैं यानि कि 5GB और रेम आप इस पॉन पर लगा सकते हैं 6000 इमेच की बैटरी इस टोरेज टाइप UFS 2.2 और रेम टाइप LPDDR 4X का दिया गया है वहीं फर हम पोबा नियू यह थोड़ा सा ओल्ड मुबाइल है इससे काफी पुराना है और इसकी सेटिंग का जो इंटरफेस है कुछ ऐसा आपको नजर आएग 6GB RAM प्लास 3GB Virtual RAM यहां पर मिलती है यानि कि 9GB RAM आपको यहां भी मिल जाती है 128GB का स्टोरेज एक्सपेंडेबल मेमरी मात्र 512GB तक आप इसमें बढ़ा सकोगे और स्टोरेज टाइप eMMC 5.1 का आपको मिलता है इसकी अलावा केमरा डेटेल्स यहां पर मेंसेन है प्रोसेसर देखिए दोस्तों जिस हिसाब का यह पुराना ही आपको इसमें प्रोसेसर भी मिलता है 2 GHz क अक्ता कोर प्रोसेसर और मीडिया टेक हीलियो जी 25 का काफ़े आउटडेटेड चिपसेट यहां पर दिया गया है 6000 इमेज की बैटरी एंडुएड वर्जन आपको इसमें 11 मिलता है और रेम टाइप LPDDR4X यहां भी मिल जाता है चोटी सी नजर दो में स्मार्टफोन के कैमर को मैंने ओपन कर लिये हैं ज्यादा नैचुरेल कलर तो मुझे यहां पर टेक्नो पोबा नियो से लग रहे हैं दोस्तों चलर बढ़िया लग रहे हैं इसके कैमरा से आप यहां पर देख सकते हैं और जब कि यहां पर थोड़ी सी वाइटनेस जादा आपको पोबा फोर में यहाँ पर आप देख सकते हैं, फ्रेंट सेलफी कैमरा में आपको 2X जूम सपोर्ट मिल जाता है तो फ्रेंट्स मैंने सारी लाइट्स ओफ कर दी हैं और यहाँ पर लाइट ओप करके दोने स्मार्टफॉन के कैमरा को देखे तो कुछ ऐसे आपको देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पर आपनी पसंद होती है, किसी को कलरफुल कैमरा पसंद आता है, किसी को ज़्यादा कलर पसंद नहीं आते तो उस हिसाब से यहाँ पर आप दोनों के कलरटी को नोटिस कर सकते हैं, और यह हमने यहाँ पर फ्रेंट कैमरा को उपन कल दिया है, तो देख सकते हैं, यहाँ पर कम लाइट में भी आपको अच्छी कलरटी दे देते हैं दोनों कैमरा तो फ्रेंट्स यह थे टेक्नो पोबा सिरीज के दो बहुती बढ़िया स्मार्ट फॉन, अगर दोस्तो आपको बड़ी डिस्पले वाला स्मार्ट फॉन चाहिए, जिसमें आपको मूबीज देखनी हैं या फिर आपको गेमिंग करनी हैं, तो फ्रेंट्स आपके लिए टेक आपकी आउट्डेटिट मिलता है